उन्हें लेकर कई मीडिया होसेज ने मुहिम भी चलाई, मैं प्रिंट मीडिया को भी धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने इसे घर घर तक पहुचाया, मैं उन यूटूबर्स को भी धन्यवाद दूँगा, जिन्होंने मन की बात पर अनेक कारकम किये, इस कारकम को देश की 22 के साथ बारा विदेशी भासाओं में भी सुना जा सकता है मुझे अच्छा लगता है जब लोग ये कहते हैं कि उन्हों ने मन की बात कारकम को अपनी स्थानिय भाषा में सुना आप मैंसे बहुत से लोगों को ये पता होगा कि मन की बात कारकम पर आधारियत एक पीच कंपेटिशन भी चल रहा है जिसमें कोई भी व्यक्ति हिसा ले सकता है माइगौव.in पर जाकर आप इस कंपेटिशन में हिसा ले सकते हैं और इनाम भी जीत सकते हैं आज इस महत्मपूर्ण पढ़ाव पर मैं एक बार फिर आप सबसे आश माँगता हूँ पवित्र मन और पूर्ण समर्पन भाव से मैं इसी तरह भारत के लोगों की महानता की गीत गाता रहूं देश की सामुहिक शक्ति को हम सब इसी तरह सेलिब्रेट करते रहें यही मेरी इस्वर से प्रार्थना है जनता जनादन से प्रार्थना है मेरे पहले देश वाज़ियो पिछले कुछ सब्ता से देश के अलग-अलग हिस्सों में जवरदस बारिश हो रही है बारिश का ये मौसम हमें याद दिलाता है कि जल सवरक्षन कितना जरूरी है पानी बचाना कितना जरूरी है बारिश के दिनों में बचाया गया पानी जल संकड के महिनों में बहुत मदद करता है और यही कैज़ रेन जैसे अभ्यानों की भावना है मुझे खुशी है कि पानी के सवरक्षन को लेकर कई लोग नई पहल कर रहे हैं ऐसा ही एक प्रयास उत्तर पदेश के जांसी में देखने को मिला है आप जानते ही हैं कि जांसी मुंदेल खंड में हैं जिसकी पहचान पानी की किल्लत से जुड़ी हुई है यहां जांसी में कुछ महला होने गुरारी नदी को नया जीवन दिया है यह महलाएं सेल्फ हेल्फ गुरूप से जुड़ी हैं और उन्होंने जल्द सहेली बनकर इस अभियान का नित्रुत्व किया है इन महलाओं ने मुतप्राए हो चुकी गुरारी नदी को जिस तरह से बचाया है उसकी किसी ने कलपना भी नहीं की होगी इन जल्द सहिलियों ने बोरियों में बालू भर कर चेक्डेम तयार किया बारिश का पानी बरबाद होने से रोका और नदी को पानी से लबालब कर दिया इन महिलाओं ने सेंकडों जलासें के निर्मान और उनके रिवाइबल में भी बढ़ चड़कर हाथ बटाया है इस से इस छेत्र के लोगों की पानी के समस्या तो दूर हुई है उनके चहरों पर खुशियां भी लोट आई है साथियों कहीं नारी शक्ती जल शक्ती को बढ़ाती है तो कहीं जल शक्ती भी नारी शक्ती को मजबूत करती है मुझे मद्द प्रदेश के दो बड़े ही प्रेणादाई प्रयासों की जानकारी मिली है यहां डिंडोरी के रहईपूरा गाउं में एक बड़े तालाप के निर्मान से भूजल स्तर काफी बढ़ गया है इसका फायदा इस गाउं के महलाओं को मिला यहां शारदा आजिवी का स्वयम साहता समू इससे जुड़ी महलाओं को मचली पार्लर का नया भयवसाई भी मिल गया इन महलाओं ने फिश पार्लर भी शुरू किया है जहां होने वाली मचलियों की बिक्री से उनकी आई भी बढ़ रही है मद्यप्रदेश के छतरपूर में भी महलाओं का प्रयास बहुत सरहनी है यहां के खौब गाओं का बड़ा तालाब जब सूखने लगा तो महलाओं ने इसे पुनर जीवित करने का बिड़ा उठाया हरी बग्या स्वयम साहता समू कि इन महलाओं ने तालाब से बड़ी मात्रा में घाद निकाली तालाब से जो घाद निकली उसका उप्योग उन्होंने बंजर जमीन पर फूट फरेस्ट तैयर करने के लिए किया इन महलाओं की मैनत से ना सिर्थ तालाब में खुब पानी भर गया बल्कि फसलों की उपजवी काफी बढ़ी है देश के कोने कोने में हो रहे जल्द समरक्षण के ऐसे प्रयास पानी के संकट से निपटने में बहुत मददगार साबित होने वाले है मुझे पूरा भरोसा है कि आप भी अपने आसपास हो रहे है ऐसे प्रयासों से जुरूर जुड़ेंगे मेरे पहरे देशवासियो उत्राखन के उत्तरकाशी में एक सीमावरती गाउं है जाला यहां के युवाओं ने अपने गाउं को स्वच्छ रखने के लिए एक खास पहल शुरू किये हैं वे अपने गाउं में धन्यवाद प्रकृती या कहें थेंक्यू नेचर अभियान चला रहे हैं इसके तहट गाउं में रोजाना दो गंटे सफाई की जाती हैं गाउं की गलियों में बिखरे हुए कुडे को समेट कर उसे गाउं के बाहर ताय जगह पर डारा जाता है इसे जाला गाउं भी सच हो रहा हैं और लोग जागरूप भी हो रहे हैं आप सोचिए अगर ऐसे ही हर गाउं हर गली हर मौला अपने यहां ऐसा ही थेंक्यू अभियान शुरू कर दें तो कितना बड़ा परिवर्टन आ सकता है साथियों स्वच्छता को लेकर पूरी चेरी के समुद्रत पर भी जबर्दस्थ मुहीम चलाई जा रही है यहां रम्याजी नाम की महला माहे मुनसिपल्टी और इसके आसपास के ख्षेत्र के युवाओं की एक टीम का नित्रूत्व कर रही है इस टीम के लोग अपने प्रयासों से माहे एरिया और खासकर वहां के बीचेश को पूरी तरह सापसुत्रा बना रहे है साथियों मैंने यहां सिर्फ दो प्रयासों की चर्चा की है लेकिन हम आसपास देखें तो पाएंगे कि देश के हर किस हिस्से में स्वच्छता को लेकर कोई न कोई अनोखा प्रयास जरूर चल रहा है कुछी दिन बाद आने वाले दो अक्तूबर को स्वच्छ भारत मिशन के दस साल पूरे हो रहे हैं यह अवसर उन लोगों के अभिनंदन का है जिनों ने इसे भारत की इतिहास का इतना बड़ा जन आंदुरन बना दिया यह महत्मा गांधी जी को भी सच्ची स्रधांजली है जो जीवन परियंत इस उद्देश के लिए समर्पित रहे हैं साथियों आज यह स्वच्छ भारत मिशन की ही सपलता है कि वेश्टू वेल्ट का मंत्र लोगों में लोगप्रिय हो रहा है लोग रिडूस रियूज और रिसाइकल पर बात करने लगे हैं उसके उधारन देने लगे हैं अब जैसे मुझे केरला में कोजी कोड में एक शांदार प्यास के बारे में पका चला यहां 74 यर के सुब्रमन्यम जी 23,000 से अधिक कुर्शियों की मरंबत करके उन्हें दोबारा काम लाइक बना चुके हैं लोग तो उन्हें रिडूस रियूस और रिसाइकल यानी ट्रिपल आर चेंपियन भी कहते हैं उनके इन अनूठे प्रयासों को कोजी कोड सिविल स्टेशन, पी डवलुडी और एलाइसी के दप्तोरों में देखा जा सकता है साथियों स्वच्छता को लेकर जारी अभ्यान से हमें जादा से जादा लोगों को जोड़ना है और ये अभ्यान किसी एक दिन का एक साल का नहीं होता है ये यूगों यूगों तक निरंतर करने वाला काम है ये जब तक हमारा स्वभाव बन जाए स्वच्छता तब तक करने का काम है मेरा आप सबसे आगरह हैं कि आप भी अपने परिवार, दोस्तों, पडोशियों या सहकर्मियों के साथ मिलकर स्वच्छता अभ्यान में हिस्सा जरूर ले मैं एक बार फिर स्वच्छ भारत मिश्ण के सबलता पर आप सभी को बढ़ाई देता हूँ मेरे पैरे देश्वासियों हम सभी को अपनी विरासत पर बहुत घर्व है और मैं तो हमेशा कहता हूँ विकास भी विरासत भी यही वज़े है कि मुझे हाल की अपनी अमेरिका यात्रा के एक खास पहलू को लेकर बहुत सारे संदेश मिल रहे हैं एक बार फीर हमारी प्राचीन कलाकृत्यों की वापसी को लेकर बहुत चर्चा हो रही है मैं इसे लेकर आप सब की भावनाओं को समझ सकता हूँ और मन की बात के भूताओं को भी इस बारे में बताना चाहता हूँ साथियों अमेरिका की मेरी यात्रा के दोरान अमेरिकी सरकार ने भारत को करीब तीन सो प्राचीन कलाकृत्यों को बापस लोटाया है अमेरिका के राश्पति बाइडेन ने पूरा अपनापन दिखाते हुए डिलावेर के अपने नीजी आवास में इन में से कुछ कलाकृतियां को मुझे दिखाया लोटाई गई कलाकृतियां टेरा कोटा, स्टोन, हाथी के दांत, लकडी, तांबा और कांसे जैसी चीजों से बनी हुई है इन में से कई तो चार हजार साल पुरानी है चार हजार साल पुरानी कलाकृतियों से लेकर उननीसवी सदी तक की कलाकृतियों को अमेरिका ने वापस किया है इन में फुलदान, देवी देवताओं की टेरा कोटा, पटिकाएं, जैन तित्हंकरों की प्रतिमाओं के अलावा भगवान बुद्ध और भगवान से कृष्ण की मूर्तियां भी शामिल है लोटाई गई चीजों में पशूओं की कई आकृतियां भी हैं, पूरूश और महिलाओं की आकृतियां वाली जम्मु कश्मीर की टेरा कोटा टायल तो बेहद ही दिलचस्प है इन में कांसे से बनी भगवान स्री गणेश जी की प्रतिमाय भी है जो दक्षिन भारत की है वापस की गई चीजों में बड़ी संख्या में भगवान बिश्टू की तस्वीर भी हैं ये मुखे रुप से उत्तर और दक्षिन भारत से जुड़ी है इन कलाकूरतियों को देखकर पता चलता है कि हमारे पुर्वच बारिकियों का कितना ध्यान रखते थे कला को लेकर उनमें गजब की सुझबुश थी इनमेंसे बहुत सी कलाकूरतियों को तसकरी और दूसरे अवैद तरीकों से देश के बाहर ले जाया गया था यह गंबीर अपराद है एक तरह से यह अपनी विरासत को खत्म करना जैसा है लेकिन मुझे इस बात की भहुत खुशी है कि पिछले एक दसक में ऐसी कई कलाकूरतियों और हमारी बहुत सेरी प्राचीन दरोरों की गर वापिस सी हुई है इस दिशा में आज भारत कई देशों के साथ मिलकर काम भी कर रहा है मुझे विश्वास है जब हम अपनी विरासत पर गर्व करते हैं तो दुनिया भी उसका सम्मान करती है और उसी का नतीजा है कि आज विश्व के कई देश हमारी यहां से गई हुई ऐसी कलाकूरतियों को हमें वापिस दे रहे हैं मेरे पहरे साथियों अगर मैं पूछू कि कोई बच्चा कौन सी भासा सबसे आसानी से और जल्दी सिकता है तो आपका जवाब होगा हमारे देश में लगभग बीस हजार बाशाएं और बोलिया है और यह सब की सब किसी न किसी की तो मात्रु भासा है ही है कुछ बाशाएं ऐसी है जिनका उप्योग करने वालों के संख्या बहुत कम है लेकिन आपको यह जानकर खुशी होगी कि उन भाशाओं को संवरक्षित करने के लिए आज अनोखे प्रयास हो रहे हैं ऐसी ही एक भाशा है हमारी संथाली भाशा संथाली को डिजिटल इनोवेशन की मदद से नई पहचान देने का अभियान शुरू किया गया है संथाली हमारे देश के कई राज्यों में रह रहे संथाल जन जातिय समुदाय के लोग बोलते हैं भारत के अलावा बांगलादेश नेपाल और भुटान में भी संथाली बोलने वाले आदिवासी समुदाय मोजूद है संथाली भाषा की ओनलाइन पहचान तैयार करने के लिए ओडिशा के मवरुभंज में रहने वाले स्रीमान रामजित टूडू एक अभियान चला रहे हैं रामजित जी ने एक ऐसा डिजिटल प्लेटफर्म तैयार किया है जहां संथाली भाषा से जुड़े साहित्य को पड़ा जा सकता है और संथाली भाषा में लिखा जा सकता है दरसल कुछ साल पहले जब रामजित जी ने मोबाइल फोन का इस्तेमाल शुरू किया तो इस बात से दुखी हुए कि वो अपनी मात्रू भाषा में संदेश नहीं दे सकते इसके बात वो संथाली भाषा के लिपी ओल चीकी को टाइप करने की संभावना इतरास करने लगे अपने कुछ साथियों की मदद से उन्होंने ओल चीकी में टाइप करने की तकनीक विक्सित कर ली आज उनके प्रयासों से संथाली भाषा में लिखे ले लाखों लोगों तक पहुँच रहे हैं साथियों जब हमारे द्रड संकल्प के साथ सामुहिक भागिदारी का संगम होता है तो पूरे समाज के लिए अद्भूत नतीजे सामने आते हैं इसका सबसे ताजा उदाहरन है एक पैड मा के नाम यह अभ्यान अद्भूत अभ्यान रहा जन भागिदारी का ऐसा उदाहरन वाकई बहुत प्रेरित करने वाला है परियावरन सवरक्षन को लेकर सुरू किये गए इस अभ्यान में देश के कोने कोने में लोगों ने कमाल कर दिखाया है उत्तरप्रदेश, गुजरात, मद्धप्रदेश, राजस्तान और तेलंगना ने लक्ष से अधीक संख्या में पाउधा रोपन कर नया रिकॉर्ड बनाया है इस अभ्यान के तहट उत्तरप्रदेश में 26 करोर से जादा पाउधे लगाये गए गुजरात के लोगों ने 15 करोर से जादा पाउधे रोपे, राजस्तान में केवल अगस्त महिने में ही 6 करोर से अधिक पाउधे लगाये गए है देश के हजारों स्कूल भी इस अभ्यान में जोर सोर से हिस्सा ले रहे है साथियों हमारे देश में पैड लगाने के अभ्यान से जुड़े कितने ही उधारण सामने आते रहे हैं ऐसा ही एक उधारण है तेलंगना के के एन राजश्यकर जी का पैड लगाने के लिए उनकी प्रतिबद्धता हम सब को हैरान कर देती है करिब चार साल पहले उन्होंने पैड लगाने की मुहिम शुरू की उन्होंने ताई किया कि हर रोज एक पैड जुरू लगाएंगे उन्होंने इस मुहिम का कठोर वृत की तरह पालन किया वो पंदरा सो से ज़्यादा पहुदे लगा चुके हैं सबसे बड़ी बात ये है कि इस साल एक हाथसे का शिकार होने के बाद भी वे अपने संकर्प से डिगे नहीं मैंसे सभी प्रयासों के रदज से सराना करता हूँ मेरा आप से भी आग रहें कि एक पैड मा के नाम इस पवित्र अभ्यान से आप जुरूर जुड़िये मेरे पैरा साथियों आपने देखा होगा हमारे आसपास कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आपदा में धहरिय नहीं कोते बलकि उससे सीखते हैं ऐसी ही एक महिला है सुबासरी जिनों ने अपने प्रयास से दुरलब और बहुत उपयोगी जड़िबुटियों का एक अदभुत बगिचा तयार किया है वो तमिलनाडू के मदुराई के रहने वाली है वैसे तो पेशे से वो एक टीचर है लेकिन आउसदिय मनिस्पतियां मेडिकल हब्स के प्रती उन्हें गहरा लगाव है उनका ये लगाव असी के दसक में तब शुरू हुआ तब एक बार उनके पिता को जहरी ले आपने काट लिया तब पारमपारिक जड़िबुटियों ने उनके पिता की सहत सुधारने में काफी मदद की थी इस गटना के बाद उनके पारमपारिक आउशदियों और जड़िबुटियों की खोच शुरू की आज मदुराई के वेरी चीवर गाउं में उनका अनोका हरबल गाड़न है जिसमें पानसो से जादा दुरलब आउशदिये पोधे हैं अपने इस बगीचों को तयार करने के उन्होंने कड़ी मेहनत की है एक एक पोधे को खोजने के लिए उन्होंने दूर दूर तक यात्राएं की जानकारिया जुटाई और कई बार दूसरे लोगों से मदद भी भागी कोविड के समय उन्होंने इम्म्यूनिटी बढ़ाने वाली जड़िबुटियों लोगों तक पहुचाई आज उनके हर्बल गार्ण को देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं वो सभी को हर्बल पौधों की जानकारी और उनके उप्योग के बारे में बताती हैं सुबासरी हमारी उस पारमपारिक विरासत को आगे बढ़ा रही हैं जो सेंक्डों वर्सों से हमा पारे अतीत को भविश्य से जोडता है उन्हें हमारी डेर सारी शुपकामना है साथियों बदलते हुए इस समय में नेचर आप जौफ बदल रही है और नए नए सेक्टर्स का उभार हो रहा है जैसे गेमिंग एनिमेशन रिल मेकिंग फिल्म मेकिंग या पोस्टर मेकिंग अगर इनमेशन किसी स्कील में आप अच्छा प्रदशन कर सकते हैं तो आपके टैलेंट को बहुत बड़ा मंच मिल सकता है अगर आप किसी बैंड से जुड़े हैं या फिर कम्यूनिटी रेडियो के लिए काम करते हैं तो भी आपके लिए बहुत बड़ा अउसर है आपके टालेंट और क्रियेटिविटी को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार का सूचना और प्रसारान मंत्राले ने क्रियेट इन इंडिया इस थीम के तहट 25 चालेंजिस शुरू किये हैं इस चालेंजिस आपको जरूर दिल्चस्प लगेंगे कुछ चालेंजिस तो मुजिक एजुकेशन और यहां तक की एंटी पायरेसी पर भी फोकस्ट है इस आयोजन में कई सारे प्रोफेशनल औरनेशन भी शामिल है जो इन चालेंजिस को अपना पूरा सपोर्ट दे रहे हैं इन में शामिल होने के लिए आप वेवसिंडिया.org पर लॉगिन कर सकते हैं देश भर के क्रियेटर से मेरा विशेश आग रहे हैं कि वे इसमें जरूर हिस्सा लें और अपनी क्रियेटिविटी को सामने लाएं मेरे पहरे देश भासियों इस महिने एक और महत्वपुन अभ्यान के दस साल पूरे हुए हैं इस अभ्यान की सब्रता में देश के बड़े उद्योगों से लेकर छोटे दुकानदारों तक का योगदान शामीर है मैं बात कर रहा हूं मेक इन इंडिया की आज मुझे देखकर बहुत खुशी मिलती है कि गरीब मध्यमबर्ग और MSM इसको इस अभ्यान से बहुत फाइदा मिल रहा है इस अभ्यान ने हर वर्ग के लोगों को अपना टैलेंट सामने लाने का आउसर दिया है आज भारत मैनुफेक्टरिंग का पावर हाउस बना है और देश की उवाशक्ति की वज़े से दुनिया भर की नजरे हम पर है अटो मोबाइल हो टैक्स्टाइल हो एवियेशन हो इलेक्ट्रोनिक्स हो या फिर डिफेंस हर सक्टर में देश का एक्सपोर्ट लगातार बढ़ रहा है देश में FDI का लगातर बढ़ना भी हमारे मेकिन इंडिया की सफलता की गाता कह रहा है अब हम मुक्रूप से दो चीजों पर फोकस कर रहे हैं पहली है क्वालिटी यानि हमारे देश में बनी चीजे ग्लोबल स्टेंडर की हो दूसरी है वोकल फर लोकल यानि स्थानिय चीजों को जादा से जादा बढ़ावा मिले मन की बात में हमने हैश्टेक माई प्रोडक्ट माई प्रैड की भी चर्चा की है लोकल प्रोडक्ट को बढ़ावा देने से देश के लोगों को किस तरह से फाइदा होता है इसे एक उधार से समझा जा सकता है महाराश्ट के भंडारा जिले में टेक्स्टाइल की एक पुरानी परंपरा है भंडारा टसर सिल्क हैंड लुप टसर सिल्क अपने डिजाइन रंग और मजबूति के लिए जानी जाती है बंडारा के कुछ हिस्सों में पचांस से भी अधिक सेल्फ हेल्फ ग्रूप इसे समरक्षित करने का काम में जूटे है इनमें महिलाओं की बहुत बड़ी भागिदारी है यह सिल्क तेजी से लोगप्रिय हो रही है और स्थानिय समुदायों को ससक्त बना रही है और यही तो म लेकिन इंडिया की स्पिरिट है साथियों त्योहारों के इस मौसम में आप फिर से अपना पुराना संकल्पी जरूर दोराइए कुछ भी खर देंगे वो मेड इन इंडिया ही होना चाहिए कुछ भी किप्ट देंगे वो भी मेड इन इंडिया ही होना चाहिए सिर्फ मिट्टी के दिये खरीदना ही वोकल फोर लोकल नहीं है आपको अपने ख्षेत्र में बने स्थानिय उत्पादों को जादा से जादा प्रमोट करना चाहिए ऐसा कोई भी प्रोडक्ट जिसे बनाने में भारत के किसी कारिकर का पसीना लगा है जो भारत की मिट्टी में बना है वो हमारा गर्व है हमें इसी गवरों पर हमेशां चार चान लगाने है साथियों मन की बात के इस एपिशोड में मुझे आप से